Push and Pull System in Supply Chain Management देखि मैनुफैक्ष्य का काम क्या है? प्रोड जो क्स्टमर तक पहुचाना यानि Supply Chain Management का यूस करके प्रोडट जो मैनुफैक्ष्य भनाते हैं उसको क्स्टमर तक पहुचाना ये काम हो गया अब मैनुफैक्ष्य के सामने एक question यह उठता है कि वो product बनाए तो कितना बनाए production करे तो कितना करे clear तो अब वहाँ पर उसके सामने दो option होते हैं पहला या तो वो क्या करे कि जब customer order करेगा तब वो product बनाएगा और फिर customer को supply chain के जरीए deliver कर देगा जैसा कि restaurant में होता है या फिर automobile sector में होता है तो जब आप four wheeler car purchase करने जा रहे हैं तो वहाँ पर जब आप booking करते हो उसके बाद फिर वहाँ पर car बनती है और फिर आपको deliver हो जाती है तो यह क्या है यह order की basis पर होता है यानि कि customer order करेगा then manufacture product को बनाएगा और फिर वो supply करता है customer को वहीं पर दूसरा option कहा है manufacture के सामने कि वो क्या करे कि वो forecast कर ले forecast कर ले कि हाँ इस product की demand आने वाले time पर इतने unit होनी है तो वो क्या करता है कि forecasted sales के according या फिर demand forecasting के according जो है पहले इसी product को बना लेता है और supply chain के जड़िए retailer तक पहुँचा देता है फिर जो customer होता है जब उसको ज़ोत पढ़ती है तो retaler के पास जाता है वहाँ पे जा के पर दिशेच कर लेता है तो push मतलब की धक्का देना और pull मतलब की खीचना तो खीचना यानि की customer खीच रहा है manufacture को तो manufacture product बना के एक से customer को deliver कर रहा है push मतलब की manufacture product बना के customer तक धकेल दे रहा है फिर customer को जब जोट परती तो जाके purchase कर लेता है तो push system और pull system यही है pull system यानि कि जब customer order करेगा तो manufacture product बना के supply करेगा that is pull system push system में manufacture forecast कर लेता है पहले से ही कि हाँ आने वाले time पे इतनी sale होनी है तो manufacture उसके recording product को बना कर retailer तक पहुचा देता है जैसे कि आप festivals में देखते होंगे तो festivals में सभी को पता है कि holy है दिपावली है तो उस time पे जो है जो particular product होते है holy में colors हो गए दिपावली में crackers हो गए या फिर दिये हो गए तो इन सब की demand बढ़ने वाले तो manufacture क्या करता है कि demand को forecast कर लेता और उसके recording product बना कर retailer तक पहुचा देता है जितने भी FMCG goods होते है अब हमको पता है कि FMCG goods के हैं fast moving consumer goods होते है इनको time to time customer इनको purchase ही करता रहता है तो वो forecast कर लेते हैं sales को और उसके recording product बना कर retailer shop पे रख देते हैं अब यह थोड़ी होता है कि आपको toothpaste लेना है तो आप जाओगे order करो कि उसके बाद toothpaste बनके आएगा नहीं तो टूथपेस्ट क्या है regular use product है तो manufacture पहले से forecast करके उसको बनाकर customer तक retailer पहुचा देता है फिर customer को जब जब पढ़ती है retail shop पे जाता है प्रचेश कर लेता है तो वो push system हो गया clear तो push system, pull system यही चीज है यहां पे तो सबसे पहले pull system है तो pull system in STM यहां पे क्या होगा कि customer order करेगा product pull system है customer खीच रहा है तो pull customer जो है वो क्या करेगा product को order करेगा उसके बाद फिर retailer जो है वो automatically replenish करेगा stock को यानि कि retailer क्या करेगा stock में देखेगा कि है कि नहीं है वहाँ पे जो है order को place कर देगा फिर distributor automatically replenish करेगा warehouse of the manufacturer यानि कि manufacturer के warehouse में मांगेगा क्यों product है कि नहीं अगर होगा तो वहाँ से customer को deliver कर दिया जागा अगर नहीं होगा तो manufacture क्या करेगा वो produce करेगा as per order यानि कि जो order आया है वो produce करेगा manufacture उसके according और फिर उसके बाद जो है customer को deliver किया जाता है अब manufacture प्रोडूस करेगा तो बट्टा भी से बता कि हो supplier से क्या करेगा order लेगा supply raw material जो है वो उसके लिए apply कर आअअ ओर देगा तो supplier supply as per order आने कि जो भी customer का order आया है उसके according manufacturer को raw material supplier supply करेगा फिर manufacture product को produce करेगा फिर distributor, retailer के जालिए customer तक पहुंसता है यह होता है pull system तो यहाँ पे main focus कोन हो गया customer हो गया कि customer order करेगा तो बागी सारी supply chain activate हो जाती है तो pull system में क्या हो गया कि in a pull based supply chain procurement, production and distribution are demand driven rather than based on prediction तो pull system में production या फिर forecast के basis पर नहीं बलकि demand driven होता है याने कि कब procurement करना है, कब supply से raw material मांगना है, कब production करना है, कब distribution करना है इस सारा चीज़े, demand driven है customer demand करेगा तो production, distribution और procurement होगा नहीं तो नहीं होगा तो that is pull based system, goods are produced in the amount and time needed याने कि जो भी amount में demand किया गया है और जो भी time duration मांगे उस time duration में उस amount में goods को produce किया जाता है, pull based system में, pull system are often preferred in situation where there is limited demand for a specific product और when the cost of managing access inventory outweights the benefit of having a surplus of product in stock, याने कि यहाँ पर यह चीज़ कहा जा रहे है कि pull system तभी आपके लिए फायदे मन्द होगा, जब किसी भी product के लिए specific demand होती है, याने कि specific product के लिए limited demand होती है, जैसे कि car है, तो car सभी लोग जाके purchase नहीं कर लेते हैं, उसकी demand limited देते हैं, जो है, वहाँ पर मिलेगा, तो वो क्या है, वो pull based system है, तो वहाँ पर क्या है, कि specific product की demand की जाती है, और limited demand होती है, इसलिए क्या होता है, वहाँ पर pull system चलता है, तो जहाँ पर भी specific product की demand हो रही है, limited demand है, और जहाँ पर inventory को stock करके रखना बहुत ही ज़्यादा costly होगा आपके लिए, वहाँ पर pull based system चलता है, और pull based system क्या है, वो JIT के concept पर depend करता है, clear, तो अब ही पर दूसरा है, push system in supply chain management, तो push system clear हो गया होगा, यहाँ पर क्या होता है, कि manufacture क्या करता है, forecast करता है, forecast करता है, और उसकी according product बना कर supply chain के ज़री रिटेटर तक पहुंचा देता है, तो manufacture, forecast, sales, or demand, यानि कि sales कर लिए, या फिर demand कर लिए, उसको forecast करता है, manufacture, उसके based on the forecast order given to supplier, यानि कि forecast के basis पे कि 10 unit बनाना है, कि 20 unit बनाना है, उसके इसाब से supplier को raw material का order दी जाता है, और supplier raw material supply कर देता है, supplier supply raw material to manufacture as per the forecasted sale, then product manufactured as per sales forecast, यानि कि जो product है, वो manufacture produce करता है, manufacture करता है as per sales forecast, उसके बिनाया गया है जो distributor को supply कर दिया जाता है forecast के according फिर distributors different retailers को supply करता है और finally जो customer होता है वो shop पे जाता है retail shop पे जाता है और purchase कलता है जो भी से उसको दिखता है तो that is push system यहाँ पर क्या हो गया कि forecast किया जाता है manufacturer forecast करता है उसके इसाब से production procurement और जो है यहाँ पे distribution होता है clear तो push system में क्या हो गया कि in the push system production begins based on the demand forecasted याने कि जो demand आपने forecast की है या पर previous year में जो भी sales रहा है उसके according जो है आप इस month भी जो है production start कर देते हैं तो forecast कर लिए आपने demand को उसके according जो है production इस start कर देते हैं इन push based supply chain products are pushed through the channel from production up to the retailer तो push based में क्या हो गया कि धक्का पुस्ट मनलब की धक्का देना तो यहाँ पर क्या हो रहा है कि production कर लिया जाता है forecasted के according और फिर जो है जो raw material जो supply होता है वो पूरा जो है production से retailers तक पहुंचा दिया जाता है this means that the production happens based on the demand forecast यहाँ पर production किसके basis भो रहा है जो भी आपने demand forecast किया है उसके basis भो रहा है तो अभी यह कहां पर inventory कठा करके रखना जादा फायदे मंद रहेगा और जिसकी demand जादा है market में यानि कि demand इतनी है कि अगर आप पहले से जो है आप बना कर नहीं रखोगे तो आप demand fulfill नहीं कर पाऊगे और फिर आप क्या होगा आप profit नहीं कर पाऊगे तो इस case में क्या होता है कि जो product high demanded होते हैं उनके लिए जो है manufacture पहले से फोरकास्ट करके प्रोडूस करके रिटेलर तक समान को पहुंचा देता है clear तो that is push system तो pull system क्या होगा जहां पर consumer demand करता है उसके बाद फिर production distribution और जो है procurement जो है चलता है और वहीं पर push system जहां पर forecast कर लिए जाता है sales को और उसके बाद जो है वहाँ पर procurement और distribution चलना स्टार्ट हो जाता है clear तो push system में manufacture product बनाकर रिटेलर तक पहुंचाता है वहीं पर pull system में customer demand करता है उसके बाद फिर manufacture जो है product को बनाएगा customer तक जो है supply chain के जाए यह पहुंचाता है that is push system and pull system in supply chain management wish you all the best keep watching